बच्चों, बताओ मैंने बोर्ड पर क्या लिखा? भालू। समीर, तुम बताओ, भालू शब्द में कौन-कौन से वर्ण हैं?
भ और ल।
नहीं, इसमें भ और ल व्यंजनों के साथ स्वर मिले हुए हैं। पर हमें तो स्वर नहीं दिख रहे।
पर हमें तो स्वर नहीं दिख रहे।
बताती हूँ, ये देखो भालू। भ जमा आ जमा ल जमा उ से मिलकर बना है। पर इसमें आ और उ तो नहीं लिखे हैं। आ खड़ी लकीर के रूप में और उ इस रूप में लिखा है। ये कैसे स्वर हैं? इन्हें मात्राएँ कहते हैं। जब व्यंजन के साथ स्वरों को जोड़ा जाता है तो उनका रूप बदल जाता है। स्वरों में चिन्हों के रूप में जोड़ा जाता है। इन चिन्हों को स्वर की मात्रा कहते हैं। अब मैं तुम्हें मात्राओं के बारे में समझाती हूँ। अ स्वर को छोड़कर सभी स्वरों की मात्रा होती है। आओ सभी स्वरों की मात्राएँ सीखें। व्यंजन, स्वर, मात्रा, शब्द। क जमा अ बराबर क, कमल। क जमा आ बराबर का, काला। क जमा इ बराबर की, किताब। क जमा ई बराबर की, कील। क जमा उ बराबर कु, कुत्ता। क जमा उ बराबर कू, कूदना। क जमा री बराबर क्री, कृष्ण। क जमा ए बराबर के, केला। क जमा ऐ बराबर कै, कैमरा। क जमा ओ बराबर को, कोयल। क जमा औ बराबर कौ, कौवा। आओ मात्राओं का खेल खेलते हैं। वह क्या है?
पेड़।
इसमें कौन से स्वर की मात्रा है?
एक ही मात्रा।
फूल में कौन सी मात्रा है? ऊ की मात्रा। शाबाश, अब जाकर इसी तरह खेलो।
हमने सीखा, स्वरों को व्यंजनों के साथ मिलाकर लिखते हैं। व्यंजन के साथ मिलने पर स्वर का रूप बदल जाता है। व्यंजनों के साथ जोड़ने के लिए स्वरों के लिए जो निश्चित चिन्ह हैं, उन्हें मात्रा कहते हैं।
अ स्वर की कोई मात्रा नहीं होती, इसलिए ग्यारह स्वरों की दस मात्राएँ ही होती हैं।